नमस्ते बच्चों, आप सभी का एक बार पुनः आपकी अपनी इस YouTube channel Hindi Wale Madsab पर स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा बारह की विषय hindi_sahitya की पाठ्य पुस्तक अंतरा पर बात कर रहे हैं और अंतरा में दो कविताएं संकलित हैं, एक_कम और सत्य। इनके रचयिता हैं विष्णु खरे। विष्णु खरे के द्वारा रचित इन दोनों कविताओं की व्याख्या आप चैनल पर देख सकते हैं। और आज हम विष्णु खरे के साहित्यिक परिचय पर बात करने वाले हैं। किस पर बात करेंगे? साहित्यिक परिचय पर बात करते हैं। और चैनल पर आप नए आए हैं शायद, इसलिए सब्सक्राइब कीजिएगा। जन्म और जन्म स्थान, इनका वर्ष, ये बैर सा नजर आ रहा है, थोड़ा सा पेन की वजह से दिक्कत हो गई। अब वर्ष उन्नीस सौ छियासी में, ए, सॉरी, वर्ष 1940 में छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ और निधन सितंबर 2018 में हो जाता है। भाव पक्ष देखते हैं कि आप एक, एक साथ कवि, लेखक और अनुवादक थे। आपकी कविताओं में मानवीय समस्याओं को अभिव्यक्ति मिली है। मतलब मानव के मन की या मानव के जीवन की जो समस्याएं हैं वो समस्याएं आपके काव्य में उभर कर सामने आई हैं। आपकी कविताएं पाठक को एक मानसिक शक्ति और आत्मविश्वास प्रदान करती हैं। मानसिक शक्ति या मानसिक बल के साथ साथ एक आत्मविश्वास प्रदान करती हैं। आज़ादी के बाद के भारतीय समाज में प्रचलित हो रही जीवन शैली को आपने कविता के द्वारा दुनिया के सामने रखने का सफल प्रयास किया है। मतलब आज़ादी मिलने के बाद भारतीय लो-, जो लोग थे, जो जनजीवन था, उस जनजीवन के रहन सहन में क्या फर्क आया, उसकी जीवन, जीवन शैली किस प्रकार से बदल गई, उस शैली को आपने अपनी कविताओं के माध्यम से दुनिया के सामने रखा है और उसमें सफल भी रहे हैं। कला पक्ष की बात यदि आप करते हैं तो हम लिखेंगे कि विष्णु खरे की काव्य भाषा सशक्त एवं विषय तथा भावों के अनुकूल है। तत्सम शब्दों के साथ साथ बोलचाल में प्रचलित शब्दों का भरपूर प्रयोग किया गया है। आपने मुक्त छंद शैली का प्रयोग किया। बिंब विधान आकर्षक एवं पौराणिक कथाओं पर आधारित है। अब देखते हैं इनकी रचनाएं। तो रचनाओं के नाम इस प्रकार से हैं: मरु प्रदेश एवं अन्य कविताएं, टी एस इलियट की कविताओं का अनुवाद, एक गैर रोमानी समय में, खुद अपनी आंख से, सबकी आवाज़ के पर्दे और पिछला बाकी, ये इनके कविता संग्रह हैं। इनकी आलोचना की एकमात्र किताब प्रकाशित हुई जो बहुत ही गजब की किताब है। हर हिंदी के हर विद्यार्थी को उसे पढ़ना चाहिए। पुस्तक का नाम है आलोचना की पहली किताब। और आलोचना की पहली किताब ये जो है ये हम सभी को निश्चित रूप से पढ़नी चाहिए। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप इसे अवश्य पढ़ें। और आज के इस वीडियो में फ़िलहाल हम यहीं रुकते हैं। अगला वीडियो लेकर आते हैं जल्दी। तब तक के लिए नमस्ते, धन्यवाद।